परिश्यम और अप्रतिमी योगदान से हमारा अनुठा सविधान अस्तितिमाया आज से साथ दशकपूर जब हमें स्वतनता मिली थी तब हमारे सामने भारत के निर्मान की महती जिम्मेदारी थी तब उस दावित को स्विकार करते वे देश की जनता ने भारत की सविधान सवा को महत्पूर कारे की जिम्मेदारी दी थी इसके बाद भीम राओ अंबेटकर जी एंव सविधान सवा के सभी मनिश्यों के अथक प्यासों से संपूर्ण भारत की आशाओं और उमिद्मों के प भारतिय संस्कति और सब्विता के विकास की उतकष्ट अभी वेक्ति है यह हमारे आदर्निय पुर्वजों की दिव्य संकल्प का शंकवाद है इसले पईत्र भी है और शधा का पात्र भी है बीते सत्र सालों में सविधान ने देश की विकास यात्रा में विशिष्ट भू पुरान हमारे सामने नई चुनोतियों भी है और नए अवसर भी आये हैं तेजी से बदलती हुई अंतराष्टी परिस्तियों में हमारा सविधान आज भी हमारा संभल है नई प्रोध्योगिक और सूचना तक्निकी से उत्पनिस्तितियों से निमटने में हमारा सविधान हम में मारदशन प्रधान करेगा ऐसा मेरा विश्वास है लेकिन इसके लिए एक नई डश्टी कौन से सविधान को देखना होगा इस भावना से हम सविधान दिवस को करतव्य पर के रूप में मनाएं और एक नई शुरुआत करें सविधान ने हम सब को मोलिक अधिकारों की पुछ मौलिक करते भी निधारित किये गये हैं हम सब भारत वासी जदी सविधान के अनुचेद इकाउन ए में दिये गए मौलिक करतियों को अपने रोज मर्रा के आचर में उतारे तो हम बहुत जल्दी एक नए भारत का निर्माण कर सकते हैं हम सविधान के मौलिक करतेओं को देखें तो इस पश्ट हो जाता है कि उसमें मानवी जीवन के हर परलू को अनुशाशित करने की परिकल्पना की गई है हम सब देश व्यासें से यही अपिक्षा की जाती है कि हम सविधान का पालन करें उसके आदश और स्वस्ताओं का आदर करें हम भारत की संपर्भूता एकता अखंता की रक्षा करें और उसे अश्ण बनाए रखें हम देश की रक्षा और राष्ट की सेवा करें इसके साथ ही हम विज्ञानी सोच विक्सित करते हुए अपने शित्रों में शिष्टा हासिल करें सविधान में जहां एक तरफ मोलिक अधिकारों के रुपे हमें प्रयाप्त आजादियों शक्तियां दियें दूसी तरफ संतुलन बनाते हुए मोलिक करतेओं का निर्देश करके हमें अनुशाशित भी किया है यह अनुशाशन मोलिक अधिकारों दारा दी गई आजादियों सक्तियों के प्रयोग का एक जरूरी शर्थ है मोलिक करतेओं के पालन से राष्ट की अधिकाश समश्याओं का समाधान हो सकता है सविधान में उलेक कियेगे मुलिक करतेवों में हमें उन आदर्शों और मुल्यों की याद दिलाते हैं जिनोंने संता सग्राम में हमें प्रेद किया है देश की संप्रभूता को बनाए रखने का दर्शन दिया है और देश में संप्रवस्ता की बहार चलाई है लेकिन कर्तिवों से मुख खोकर सिर्फ अधिकारों की बात करने से एक प्रकार का असंतुलन पेदा होता है इस असंतुलन के कारण देश की विकास में बाधाय आती है और विकास की गती धीमी होती है आज संसत के दोनों सद्नों के प्रदिदियां उप स्तित हैं मेरा आप सभी से निवदन हैं कि आप इस बात पर आम राएं बनाएं कि अनुचीत का पालन स्रीप विये का धीन नहरे जाएं। समय आ गया है कि हम सभी सांसत देश के सामने एक ऐसा आदर्ष पस्तुत करें जा अधिकारियों के साथ साथ हम अपने कृतेवियों का स्वरन भी करें और दूसरों को भी कराएं। साथियों भारत का सविधान बस कुछ कानून और निमों के एक लिखित कताब नहीं है। सविधान के दिखाए गए रास्ते पे चलते हुए नए भारत के निर्माण का संक्रपने जैहिन। माननीय प्रधान मंत्री विशिष्ट अत्दिगड़ों को संबोधित करेंगे। महा महिम राष्ट पती जी, आदर्नी उपराष्ट पती जी, आदर्नी स्पीकर महताई। सेमान प्रहला जी, और सभी आदर्नी उपराष्ट. झाल झाल